कसौली विधानसवा के विधायक विनोध सुल्तानपुरी ने जाबली में पिछले 20 सालों से बंद पड़े फ्रूड प्रोसेसिंग प्लांट का निरिक्षण किया हिम प्रोसेस सोसाइटी का यह फ्रूड प्रोसेसिंग प्लांट एचपीमसी ने लीज पर लेकर चलाया था प्रन्तु लीज खत्म होने के बाद कुछ विवादों के कारण यह बंद पड़ा है क्षेत्र की पांच पंचायते इसे शुरू करने की कई वर्षों से मांग कर रही हैं ताकि लोगों को रोजगार मिल सके बता दे करीब 46 वर्ष पहले तक कालीन वुक्यमंत्री डॉक्टर वाईयस परमारद्वरा बागवानों वकिसानों के लिए फ्रूट्स प्रोसेसिंग प्लांट का उदगाटन किया गया था आज मुझे मुझे मिला हमारे थे थांडिये साथी हमारे जो इनोंने तुनावों में मदद कीती हैं और जाबली से संबन्द रखते हैं कॉमर्स पार्टी ने निर्णे लिया है कि इंप्लॉइमेंट जेनरेशन की बारे में हमाजी बहुत बड़ी एक स्कीम रहेगी कॉमर्स पार्टी की सथकार की और आज मैं जाबली से जब जा रहा था तो हमारे साथियों ने मुझसे अनरोत किया कि यहां पर जो हमारा प्रोसेसिंग क्लांट है उसके उपर एक विजिट की जाया और वहां का हालत देखी जाया जो बहुत बड़ा एक इंप्लॉइमेंट का एक साधन था और हमारे सानिय जो साथी थे वो यहां पर बहुत मेहनत करते थे और यह बहुत एक प्रॉफिट मेकिंग यूनिट रहा है हमारे सर्कार का डॉक्टर यश्वंत परमार ने हमारे जो आदनिय प्रत्रमुक्य मंत्री उन्हों ने इसकी नीव रखी और इसे बहुत अच्छी तरीके से चलाया तो आज मैं यहां पर जब मैं देखने आया तो मुझे डुक हुआ है कि इतना अच्छा इंसिच्यूट इतना बड़ा यहां पर हमारे पास इंडस्ट्री वे हां पर थी जो आज सिक इंडस्ट्री के तहर यहां पर पूरी मशीन दीज पड़ी जंख आ ज़ा दिए मैं सरका कि यहां पर जो हम कर सकेंगे उसके उपर हम बचार तरें और यह जो यूनिट यहां पर जो ऐसी ही पड़ा हुआ है इसकी मेशिनरी इसको हम दुरूस्त करें और इस लोकेशन को यह क्योंकि पूरी प्राइम लोकेशन है नाशनल हाईजर से लगी है इसका पूरा यूटला विधायक विनोस सुल्तानपुरी ने इस दौरान स्थानिये लोगों को आश्वासन दिया कि वे मुख्यमंतरी के समक्ष इस प्लांट को पुनह शुरू करने के लिए चर्चा करेंगे ताकि लोगों को रोजगार उपलब्द हो सके कुधार जिला सोलन से आपका चैनल लियूज के लिए राजीव खामोश की रिपोर्ट